Hello everyone, good evening. Welcome to fillerform. I am Priyanka, your UGC NET Paper 1 faculty. हाँ जी, ज्वाइन हो जाइए सभी क्लास में। गुड इवनिंग जी, कैसे हैं आप सभी? ऑडियो वीडियो क्लियर है? Good evening miss Afreen ji, Loman Kumar, good evening जी। पीडीएफ मिल गई थी सभी को कल वाली? I am fine, what about you? All clear ma'am, okay ठीक है। पीडीएफ मिल गई थी कल सभी को? एक्चुअली पीडीएफ मैंने कल अपलोड कर दी है, बट अनाउंसमेंट नहीं हो पाई because app में कुछ एरर चल रहा था, जिस वजह से अनाउंसमेंट नहीं हो पाई, और आज भी क्लास की अनाउंसमेंट नहीं हुई है उस एरर की वजह से ही। यस ठीक है, ओके ओके। कोई ऐसा जिसको पीडीएफ ना मिली हो? वैसे तो सारे कोर्सेज में मैंने अपलोड कर दी है पीडीएफ, बट फिर भी कोई ऐसा अभी सिर्फ वो रिप्लाई करे जिनको पीडीएफ नहीं मिली है। मैम आपने सही कहा था कि अच्छे से क्लास देखेंगे तो टफ इजी लगता है। हाँ जी, देखो अगर तो आप रेगुलर स्टूडेंट हो ना, आप चाहे रिकॉर्डेड क्लास देखो चाहे लाइव क्लास देखो, ठीक है, बट क्लासेस देखो। अगर तो आप रेगुलर स्टूडेंट हो, सिस्टमेटिक तरीके से आप स्टडी कर रहे हो तो हो जाएगा इजीली। बट अगर आप कभी-कभी हफ्ते में एक दिन आओगे क्लास में या दो तीन दिन मिस करोगे क्लास में, फिर नहीं आएगा कुछ भी समझ। मैम हमको पीडीएफ नहीं मिली। दीपमाला जी कौन सा है आपका सेकंड पेपर? सारे पेपरों में वैसे अपलोड कर दी है मैंने, बट फिर भी आप बताओ एक बार मैं चेक कर लूंगी। पूजा आपका तो लॉ है ना, सेकंड पेपर लॉ है आपका कि इंग्लिश है? सारे सेकंड पेपर में वैसे अपलोड किया, प्लीज चेक करना क्योंकि अनाउंसमेंट नहीं की है मैंने कल, तो चेक कर लेना एक बार आप लोग अपने बिहाफ से, बाकी मैं भी एक बार चेक कर लूंगी, रीचेक कर लूंगी एक बार, ठीक है। सेकंड पेपर वाले जिनको नहीं मिले इंग्लिश, ओके, इकोनॉमिक्स मैं कर दिया था क्या? हाँ सा, सारे सब में कर दिया, सारे कोर्सेज में कर दिया है। आप वाली नहीं मिली, मेरे वाली नहीं मिली मतलब कल ही सेंड करी है मैंने। सेकंड पेपर बताओ आप अपना, अभी तक इंग्लिश का रिप्लाई आया है मुझे, और किसी का? इकोनॉमिक्स में दी डल गया है। हाँ जी हाँ जी, इकोनॉमिक्स में सारे कोर्सेज में जब मैं पीडीएफ अपलोड करती हूँ तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक दो कोर्स में अपलोड होती है, सारे कोर्सेज में अपलोड होती है। ओके, किसी का कोई डाउट है इसके अलावा? एक बार रीचेक कर लूंगी मैं फिर भी। इंग्लिश पूजा मैं रीचेक कर लूंगी। कहाँ पे सेंड करते हो मैम? कंटेंट में जाना है, कोर्स में जाना है, दिसंबर वाले कोर्स में पेपर वन में notes में, वहां पे दिया होगा teaching aptitude unit one by Priyanka Chauhan.
ओके जी, करें क्लास को स्टार्ट। किसी का कोई डाउट है इसके अलावा तो पूछ लो अभी टाइमली। फिर क्लास के बीच प्लीज़ कोई डिस्टर्बेंस ना करे, टॉपिक से रिलेटेड जो भी आपको डाउट हो वो पूछ सकते हो, पर ऐसे फिर फालतू बात ना करे कोई। ओके मैम, मुझे अभी सिंगिंग सीखना है आपसे, वेरी नाइस। अच्छा सिखा देंगे, कोई नहीं, आ जाना शिमला। सिनॉप्टिक ये मैंने करवाया भी नहीं आपको असेसमेंट, है ना, ये नहीं करवाया था मैंने, ये नहीं करवाया था, ये इम्पोर्टेंट भी नहीं था और मैंने करवाया भी नहीं था। सिनॉप्टिक अभी तो मुझे याद नहीं आ रहा है कि कौन सा था ये, ठीक है, बट मैं एक बार चेक करूँगी फिर बता दूँगी आपको कि सिनॉप्टिक आपका कौन सा असेसमेंट होता है। अंजलि जी, ठीक है, आपका डाउट मैं लिख लूँगी सिनॉप्टिक वाला और पढ़ा दूँगी फिर आपको। अभी मुझे ध्यान नहीं आ रहा ये वाला ना। एक था आपका इप्सेटिक असेसमेंट और एक था आपका सिनॉप्टिक डायनामिक, ये दो तीन असेसमेंट थे। इप्सेटिक वाला तो आपको क्लियर करवा दिया था, सिनॉप्टिक नहीं करवाया था। हाँ आ गया, मुझे याद नहीं है, नहीं करवाया था आप लोगों को। मैम नॉर्म रेफरेंस और क्राइटेरियन रेफरेंस में क्या अलग है? दोनों में तो सेम है, नहीं है सेम। जो नॉर्म वाला है ना, नॉर्म रेफरेंस्ड असेसमेंट होती है इंडिविजुअल बेस्ड। इंडिविजुअल बेस्ड का मतलब क्या होता है कि रैंक, फॉर एग्जांपल मैं, मेरी फर्स्ट डिवीजन है, आपकी सेकंड डिवीजन है, ठीक है, और जो प्रिया कौशिक है इनकी थर्ड डिवीजन है, इसको बोलते हैं नॉर्म रेफरेंस्ड, मीन्स कि इंडिविजुअल के साथ कंपैरिजन किया जाता है, ठीक है, कंपैरिजन किया जाता है कि कौन फर्स्ट आ रहा है, कौन सेकंड आ रहा है, कौन थर्ड आ रहा है, कंपैरिजन किया जाता है इंडिविजुअल के साथ। ओके, और इसके साथ ही जो आपकी क्राइटेरिया वाली है वहाँ पर ना एक क्राइटेरिया फिक्स कर दिया जाता है कि इतना तो स्टूडेंट को आना चाहिए, वो सारे स्टूडेंट के लिए होता है सेम। मीन्स कि लार्ज ग्रुप के लिए अगर असेसमेंट है तो फिर हो जाएगी आपकी क्राइटेरिया वाली। फॉर एग्जाम्पल सुनना मेरी बात को, नेट jrf है, ठीक है, नेट jrf की आप तैयारी कर रहे हो, हाँ जी, रैंक और परसेंटाइल मिस अफरीन ने पूछा था ना। फॉर एग्जाम्पल नॉर्म रेफरेंस में क्या रहने वाला है, मिस अफरीन आप कर रहे हो नेट की तैयारी, प्रिया कौशिक, सतीश कुमार एंड मोहम्मद जी, ठीक है, ये चार नाम मेरे पास जो शो हो रहे हैं, ये भी कर रहे हैं नेट की तैयारी, क्लियर है। अब यहाँ पर आपके फॉर एग्जाम्पल आपके 99 परसेंटाइल आते हैं, प्रिया कौशिक के 98 आते हैं, सतीश कुमार के भी 98 पॉइंट समथिंग आते हैं, मोहम्मद जी के भी नाइन्टी सेवन पॉइंट कुछ समथिंग आते हैं, ठीक है, ये सिर्फ जस्ट एक एग्जाम्पल है। तो यहाँ पर क्या होगा कि कंपैरिजन किया जा रहा है कि मिस अफरीन के 99 है, प्रिया के इतने हैं और मोहम्मद जी के इतने हैं, बट जो jrf की कट ऑफ गई वो कितनी गई, फॉर एग्जांपल वो गई 95%। जो क्राइटेरिया था jrf के लिए वो था फिक्स्ड, 95% ही था प्रिया कौशिक के लिए, 95% ही था सतीश के लिए, 95% ही था मोहम्मद के लिए। उसके अलावा जिन्होंने एक्स्ट्रा मार्क्स लेकर आए हैं उसको बोलते हैं नॉर्म रेफरेंस असेसमेंट आप लोगों की, जब हम कंपेरिजन करते हैं इंडिविजुअल में। क्लियर है?
हाँ जी, और अगर हम स्कूल की बात करें तो स्कूल में फॉर एग्जांपल मेरे पास एक टीचर आ रहा है एडमिशन के लिए, तो मैं अगर वो एट्थ क्लास में एडमिशन लेना चाहता है तो मेरे माइंड में एक चीज़ होगी कि मैंने क्राइटेरिया फिक्स किया है कि एटलीस्ट इसको एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन तो आना चाहिए, ये मेरा क्राइटेरिया है। अगर इसको ये नहीं आता तो मैं इसको क्लास में नहीं लूँगी। जैसे कि आपके सीबीएसई बोर्ड में होता है, इंटरव्यूज होते हैं आजकल तो। क्राइटेरिया में मिस अफरीन जो क्राइटेरिया 95% गई कट ऑफ jrf की सपोज, ठीक है, 95% कट ऑफ गई है jrf की, वो सबके लिए सेम था, वो चाहे मोहम्मद है, चाहे वो रविंदर कुमार है, चाहे वो मिस अफरीन है, चाहे वो प्रिया कौशिक है, चाहे वो अंजलि कुशवाहा है, वो सबके लिए सेम है। क्राइटेरिया वाला फिक्स्ड होता है, सबके लिए सेम है, उसके उसको बोलते हैं क्राइटेरिया, जो कि सबके लिए सेम है, एक तरह से लार्ज ग्रुप के लिए हो जाएगा और जो फिक्स्ड रहेगा ये क्राइटेरिया वाला। बट उसके अलावा जो जब हम परसेंटाइल या रैंक्स देते हैं तो वो होगी आप लोगों की नॉर्म रेफरेंस, और जब हम परसेंटेज देंगे कि 95% फिक्स है, वो होगी आपकी क्राइटेरिया। क्लियर है मैम? थोड़ा हिंदी में समझा दिया करो आप, थोड़ा सा वैसे तो समझ आ जाता है बट कभी कभी कुछ चीज़ें नहीं आती। I request Ankita Kushwaha Hindi में मुझे भी नहीं पता अभी तो नॉर्म रेफरेंस और इसको क्राइटेरिया को क्या बोलते हैं, क्योंकि हिंदी में पॉसिबल नहीं है चीज़ें याद रखना ना इतनी सारी। हिंदी में कभी पढ़ा भी नहीं मैंने ये सारे टॉपिक्स, इंग्लिश में ही पढ़े हैं। तो हाँ हिंदी में मैं तब बता देती हूँ वैसे जब क्लास हमारी चल रही हो, ठीक है, जब पीडीएफ भी हो सामने, पीपीटी भी हो। करे फिर क्लास को स्टार्ट, सात नौ हो गए। किसी का कोई डाउट है? और आज वो डाउट वाले स्टूडेंट नहीं आए, अभिजीत कहाँ है वो, आए नहीं आज वो? You N I life skills के था वो, है ना, कोर लाइफ स्किल्स के थे जो आप लोगों को एग्जांपल्स थे, पीडीएफ भेज दी है वो देख लेना आप लोगों ने, रविंद्र कुमार जी। ओके ठीक है, करते क्लास को स्टार्ट। देखो अगर एक चीज मैं बोलूँगी, अगर आप प्रॉपर वे में नहीं स्टडी करोगे, सिस्टमेटिकल तरीके से नहीं चलोगे, कभी-कभी क्लास से ले रहे हो, ठीक है, बीच में कोर्स को ज्वाइन किया, नो प्रॉब्लम। अगर आप लास्ट के महीने में भी कोर्स ज्वाइन करते हो और आप सारी चीजें अपने हिसाब से, अपने हिसाब का मतलब है कि जैसे मान लो कम्युनिकेशन करवा दिया है और किसी ने बीच में कोर्स ज्वाइन किया है तो वो उसकी ड्यूटी बनती है कि वो कम्युनिकेशन को अपने बिहाफ पे पूरा करे। अब टीचर बैक नहीं जाएगा आपको पढ़ाने सारी चीजों को, क्योंकि और भी स्टूडेंट्स हैं क्लास में, ठीक है, उस हिसाब से चलना है। मैम स्टार्ट स्ट्रेटेजी बताइए किस चीज की है यशवंत जी? सिंथेटिक सिंथेसिस होना, सिंथेसिस होना मिस अफरीन, जब हम जोड़ के, जब हम सिंथेसिस का मतलब होता है जब लास्ट में रिवीजन होती है, सारी चीजों को जोड़ के पढ़ते हैं, उसको बोलते हैं सिंथेसिस। और एनालिसिस है वो सिंथेसिस एंड आपका ए से था कुछ, वो उसको होता है जब डिवाइड कर देते हैं पार्ट्स में।
मैम स्ट्रेटेजी बताइए jrf के लिए। देखो strategy consistency first of all, ईमानदारी किसके साथ, अपने साथ, क्लियर है। कंसेप्ट क्लियर करने हैं और कंसेप्ट के साथ साथ रिवीजन होना जरूरी है। डेली क्लास अटेंड करो, अगर लाइव नहीं देख सकते तो एटलीस्ट रिकॉर्डेड तो देखो, बिना पढ़ाई के नहीं होगी, बिना पढ़ाई के नहीं होने वाला NET JRF। पढ़ना तो पड़ेगा किसी भी हाल में, रात को पढ़ो, दिन में पढ़ो, सुबह पढ़ो, बट पढ़ाई तो करनी पड़ेगी। एनालिसिस सिंथेसिस, हाँ एनालिसिस का मतलब है जब हम डिवाइड करते हैं, जैसे टीचिंग APTITUDE मैंने पार्ट में डिवाइड किया है, और जब हम रिवीजन करेंगे तो हो सकता है कि या दो दिन में आप लोगों को पूरा टीचिंग APTITUDE करवा दूं तो वो सिंथेसिस हो जाएगा। क्लियर है जी मैम? और पेपर पावर पैक कैसे करें, पर और पावर पैक देखो पावर पैक का क्या है इस टाइम पे तो देखो आपको मोटिवेशन करने वाला आपके अलावा कोई और नहीं है, क्लियर है। असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो इतना तो पता है कि बिना पढ़े तो नहीं बनोगे, पढ़ाई तो करनी पड़ेगी, क्लियर है। अब पढ़ाई करनी पड़ेगी, मैंने आप लोगों को बोला दो तीन घंटे दो पेपर वन के लिए, लाइव क्लास देखो या रिकॉर्डेड देखो, ठीक है। क्लास देखो डेफिनेटली देखो, क्योंकि हमें पता है कौन कौन से टॉपिक आते हैं और कौन कौन से टॉपिक ऐसे जो रिपीटेड है जो आने ही आने हैं, क्लियर है। क्लासेस देखो और उसके बाद पीडीएफ जो आपको भेजी जाती है उसको रिवीजन करो, नहीं समझ आ रहा है रिकॉर्डेड क्लास देखो, वन पॉइंट फाइव की स्पीड में देखो, क्लियर है। उसके बाद क्या करना है कि डेली पढ़ाई होनी चाहिए, आप चाहे एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा, आठ घंटे पढ़ो, मिनिमम तो एट, मिनिमम आठ घंटे तो पढ़ो। अगर फिर भी कभी ऊपर नीचे हो जाता है कि चलो कहीं गए हो, कहीं काम पड़ गया, तो तीन चार घंटे तो पढ़ो मिनिमम। जो जॉब वाले हैं वो भी इसी तरह से तीन चार घंटे तो कम से कम NET JRF के लिए चाहिए। अब आपका इजी exam नहीं है, पेपर वन तो बहुत ज्यादा वास्ट है आप लोगों का, बहुत ज्यादा वास्ट। फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज को लेकर ब्लूम के टाइप्स में क्या शामिल नहीं है? कैसे मतलब ब्लूम्स के टाइप में क्या शामिल नहीं है? ब्लूम्स के जो टाइप्स थे वो आपके कॉग्निटिव, अफेक्टिव और साइकोमोटर है, तीन थे मेनली। कॉग्निटिव में कैसी रोएक और आपका अफेक्टिव में, अफेक्टिव में था आपका आर स्क्वायर वॉक और साइकोमोटर में था आपका एम्पेन। हाँ, मिस अफरीन ने सच में जीतू सर के लिए इन्होंने बड़ा प्यारा सा बनाया था कार्ड, बहुत प्यारा था। वेरी गुड मिस अफरीन, आपके स्टूडेंट भी आपको इसी तरह से अच्छी अच्छी चीजें बना के दें। करते क्लास स्टार्ट, ठीक है। टाइम सात तेरह हो चुके हैं, क्लास को स्टार्ट किया जाए। फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे ये बता दो, ये तो आपको पता ही होगा टाइमिंग का, ठीक है, डेली ही बताती हूँ वैसे तो। यूट्यूब पर आपकी इस बार भी यूट्यूब पर क्लास होनी है, मंडे ट्यूसडे pyqs करेंगे हम टीचिंग APTITUDE के। और ऐप पे तो पता ही आपको हमारा यूनिट वन चल रहा है टीचिंग APTITUDE, और वेडनेसडे टू सैटरडे क्लास होती है। बाकी शेड्यूल और अनाउंसमेंट अपलोड मैं कर देती हूँ तो आपको लग जाएगा पता, क्लियर है। ये है देखो आपका टीचिंग APTITUDE का जो सिलेबस है, अभी कितना हमने कवर कर लिया है, मिड सितंबर तक आपका हो जाएगा टीचिंग एप्टीट्यूड कंप्लीट। हाँ, कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ गया है, स्टडी तो ज्यादा से ज्यादा करनी पड़ेगी। pyqs तो आपका ये रख लो कि बैकबोन है इस exam की। प्रीवियस ईयर question पेपर लगाना net के सिलेबस को, फर्स्ट ऑफ ऑल तो net का सिलेबस ही होता है, उसके बाद pyqs कंसेप्ट क्लियर करो सारी चीजें कंसिस्टेंसी के साथ। देखो हमारे कॉन्सेप्ट हो गया, ऑब्जेक्टिव हो गया, लेवल्स हो गया, टीचिंग हो गया, करेक्टरिस्टिक्स हो गया। लर्नर में हमारे लर्निंग डोमेन्स हो गए जो कि ब्लूम टेक्सोनॉमी ने दी थी। करेक्टरिस्टिक ये हम करेंगे अभी एडोलसेंस वाला, अडल्ट लर्नर, इसमें वो आएगा पेडागॉगी, हीटरागॉगी एंड एंड्रागॉगी आएगा आपका, ठीक है, वो करेंगे हम इसमें, बस एक ही टॉपिक आना है उसमें। और GENERATION हम आज करेंगे अगर पहुँचते हम GENERATION तक, क्लियर है। बाकी टीचर लर्नर सेंटर ये भी हमारा कहीं ना कहीं कुछ कुछ टॉपिक हमारे हो गया है। टीचर सेंटर, लर्नर सेंटर ये भी हमारा हो गया है। ऑफलाइन ऑनलाइन ये करेंगे हम टीचिंग एड्स में, टीचिंग एड्स में करेंगे। Teaching support system, traditional modern, यहाँ पे हम स्वयं स्वयं प्रभा वगैरह करेंगे, ठीक है। इवेल्युएशन हमारा हो गया है एक तरह से, ठीक है। टाइप्स ऑफ इवेल्युएशन हमारा हो गया है, ये हमारे हो गए types of evaluation. Evaluation is choice based credit system, इसको करेंगे हम। ये हायर एजुकेशन से, हायर एजुकेशन में भी होता है ये आपका, और टीचिंग एप्टीट्यूड में भी यूज होता है इसका, क्लियर है। फिर कंप्यूटर बेस्ड वही ऑडियो वीडियो वो सारी चीजें करेंगे। मिड सितंबर तक हो जाएगा आप लोगों का। मैम मेरे स्टूडेंट ने बहुत सारे गिफ्ट दिए हैं मैम मुझे। ओके मिस अफरीन, आप पढ़ाते हो? आप टीचर हो क्या? एक टीचर ही एक टीचर को समझ सकता है। आप कोचिंग पढ़ाते हो मिस अफरीन? क्या पढ़ाते हो आप? ठीक है जी, करते क्लास को स्टार्ट। अब टाइम प्लीज कोई भी वेस्ट ना करे, काफी टाइम हो चुका है आज, ऐसे ही टॉपिक काफी कवर करने अभी हमें। कॉग्निटिव डेवलपमेंट किसने दिया था? रिप्लाई फास्ट, किसने दिया था कॉग्निटिव डेवलपमेंट? जीन पियाजे ने, ठीक है। फोर्थ स्टेज की अगर बात की जाए तो सेंसरी स्टेज थी आपकी, इसमें क्या क्या चीजें इंक्लूड थी बता दिया है कल, ठीक है, बहुत बार बता चुकी हूँ। ऑब्जेक्ट परमानेंस सब कुछ बता चुकी हूँ। ये प्री ऑपरेशनल स्टेज थी आप लोगों की, इगोसेंट्रिक और इसमें सिंबॉलिक हम बोल सकते हैं कि सिंबल्स का यूज किया जाता था। और आपका कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज कंजर्वेशन आ जाएगा इसमें मेनली, और आप लोगों का इसमें लॉजिक आ जाएँगे, क्लियर है, कंक्रीट वाला कंजर्वेशन। फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज था आपका, जब एब्स्ट्रैक्टली सोचा जाता है कि जो चीजें नहीं भी दिख रही है वो भी, और डिडक्टिव रीजनिंग यहाँ पर होगी फॉर्मल में, इंडक्टिव कंक्रीट में होगी, क्लियर है सबको? क्लियर है कॉग्निटिव डेवलपमेंट स्टेज? सीमा भी बता दिया बहुत बार, असाइमिलेशन, एकोमोडेशन, इक्विलिब्रेशन ये भी बता दिया। आज हम करेंगे सोशल कल्चर थ्योरी, जो कि किसकी ऑपोजिट है, बता सकता है मुझे कोई? सोशल कल्चर थ्योरी किसकी ऑपोजिट है? हाँ जी करिए रिप्लाई। सोशल कल्चर थ्योरी किसकी ऑपोजिट है?
रिप्लाई करिए। कॉग्निटिव डेवलपमेंट की, हाँ जी, जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट थे ये बोल रहे थे कि जो स्टूडेंट है, ठीक है, इन्होंने एक बच्चे की बात की कि एक बच्चे के माइंड का विकास कैसे होता है। उन्होंने बोला <clears throat> माइंड पर मींस मेंटल एबिलिटीज पे उन्होंने बात की कि मींस कि नॉलेज को गेन करना ही या फिर एक्वायर करना ही काफी नहीं है, बट नॉलेज के ऊपर काम भी करना है, मींस बिल्ड करना है, डेवलप करना है, ठीक है। तो वो कैसे कैसे होगा, फिर उन्होंने स्टेजेस दी थी, क्लियर है, उन्होंने स्टेजेस दी थी बच्चे का माइंड जो है वो कैसे कैसे विकसित होता जाता है, क्लियर है। उन्होंने ये बोला, अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बताऊं, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, जीन पियाजे ने बोला कि जो बच्चे का माइंड है वो कैसे कैसे इंक्रीज हो रहा है, कैसे कैसे डेवलप हो रहा है, उनकी उन्होंने फोर स्टेजेस दी थी। बट जो सोशल कल्चर थ्योरी है ये क्या बोलते हैं, ध्यान देंगे प्लीज इस बात पे। Social culture theory is an emerging field of psychology that looks at the contribution of society, जो मैं अंडरलाइन करती हूँ इट मीन्स कि इंपॉर्टेंट है आपका ये, to individual development. This theory has become increase prominent since in 1990s and can be applied in educational setting as well as socialization and play. अब ये जो सोशल, जैसे कि आपको पता है सोशल से ही कहीं ना कहीं क्लियर हो रहा होगा सोशल कल्चर, ठीक है, कहीं ना कहीं क्लियर होगा कि हमारी सोसाइटी से रिलेटेड है, हमारे कल्चर से रिलेटेड है। इनका कहना ये था वाइगोत्स्की का कि जो एक बच्चा है अगर उसके बिहेवियर में या फिर अगर उसका आ, उसकी अगर वो बढ़ता जा रहा है, एक बच्चा जैसे जैसे वो बढ़ रहा है वो अपनी सोसाइटी से सीख रहा है, वो अपने समाज से सीख रहा है। ओके, अगर हम हिंदी में देखें तो हिंदी में क्या बताया उन्होंने, सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत मनोविज्ञान का एक उभरता हुआ क्षेत्र है जो व्यक्तिगत विकास में समाज के योगदान को देखता है। बस ये बोलते थे समाज के योगदान को देखना, कॉग्निटिव डेवलपमेंट बोलते थे। मेंटल, क्या मेंटल एबिलिटीज, मस्तिष्क का विकास होता है बच्चे का। किससे विकास होता है, इमिटेशन से विकास होता है, मीन्स बच्चा नकल करेगा। ओके, जो उन्होंने स्टेजेस दी थी। अब देखिए साइकोलॉजिस्टिक, साइकोलॉजिस्ट लेव वाइगोत्स्की, लेव वाइगोत्स्की ये थे जिनका नाम। सोशल कल्चर की अगर बात आ जाएगी, देखो अगर बात आ गई कॉग्निटिव डेवलपमेंट की, फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको ये पता होना चाहिए कि किसने दिया है, जीन पियाजे ने। और अगर बात आ जाएगी सोशल कल्चर की, social culture is different and social learning and observation is different. Clear है? Social culture is different and social learning and observation या फिर सोशल मॉडलिंग या फिर इमिटेशन इज डिफरेंट। बहुत बार क्या होता है कि सोशल कल्चर को ही स्टूडेंट जो है एल्बर्ट, एल्बर्ट बंडूरा डाल देते हैं, ठीक है, बट ये नहीं है। सोशल कल्चर की बात अगर की जाए तो वो है जी आपके लेव वाइगोत्स्की। और अगर सोशल लर्निंग या फिर ऑब्जर्वेशन की बात की जाए तो वो है आपके एल्बर्ट बेंडूरा। क्लियर है? ये है आपके एल्बर्ट बेंडूरा और ये आपके लेव वाइगोत्स्की, जैसा कि यहाँ पे दिया ही है। ओके जी। आ, निकाल करना, ये जो है मनोवैज्ञानिक लेव वाइगोत्स्की का मानना था कि माता पिता, देखभाल करने वाले, सहकर्मी और बड़े पैमाने पर संस्कृति मस्तिष्क के उच्च क्रम कार्यों को विकसित करने के लिए जिम्मेदार है। कौन जिम्मेदार है? समाज। अब समाज में कौन आएगा आपका? समाज में पेरेंट्स भी आ जाएँगे, समाज में देखभाल करने भी आ जाएँगे, समाज में आपके कोलीग्स भी आ जाएँगे, समाज में आपके पीयर्स भी आ जाएँगे, आपका कल्चर भी आ जाएगा, सोसाइटी भी आ जाएगा। तो इन्होंने बोला कि ये अफेक्ट करेंगे एक बच्चे को, उसको बढ़ने के लिए, उसको चीजें सीखने के लिए। बस इतनी सी बात की थी इन्होंने। क्लियर है? जैसे कि मैंने यहाँ पे हिंदी में भी बताया, तो क्लास को टाइमली ज्वाइन कर लिया करो, हिंदी में बता दिया है। समाज के योगदान को देखता है आपका लेव वाइगोत्स्की। बीच में आते हो फिर आप लोग बोलते हो कि ये दोबारा से बताओ। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें, अ, पियाजे और वाइगोत्स्की की, ठीक है, तो कॉग्निटिव कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्टिविस्ट था ये आपका, और आपका वाइगोत्स्की सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट था, ठीक है, कंस्ट्रक्टिविस्ट। हम्म, स्ट्रॉन्ग एम्फेसिस किस पे है? सोशल कल्चर पे, ठीक है, और इधर यहाँ पे लिटिल एम्फेसिस है, मीन्स कि कम ध्यान है सोशल कल्चर पे, या फिर कम वैल्यू दे रहे हैं ये सोशल कल्चर को, क्योंकि ये तो किसको वैल्यू दे रहे हैं, मेंटल एबिलिटीज को वैल्यू दे रहे हैं कि खुद से बच्चा कहीं ना कहीं खुद से सीखेगा। बट वाइगोत्स्की बोल रहे कि समाज इंपॉर्टेंट रोल है, ग्रुप इंपॉर्टेंट रोल है। अगर समाज के और ग्रुप की बात आ गई तो वाइगोत्स्की कर लेना, और अगर आपकी, अ, इसकी बात आ गई कॉग्निटिव डेवलपमेंट की, माइंड की, मस्तिष्क की बात आ गई, तो फिर आप किसको करोगे, पियाजे को करोगे। ओके, स्टेजेस क्या क्या है आपकी पियाजे की? Strong emphasis on stage of development, यहाँ पे स्टेजेस कौन कौन सी थी बताना जरा कोई मुझे। अच्छा, स्टार्टिंग से ज्वाइन हुए हो सुमित्रा जी। मैम हमारा इंग्लिश में आ, हमेशा आप इंग्लिश में पढ़ाते हैं, ये भी हिंदी में भी नहीं है। इमेजेस तो नहीं होती हिंदी में, इसके लिए तो सॉरी, इमेजेस ये नहीं कन्वर्ट होती हिंदी में। हाँ जी बताइए, सेंसरी और फोर स्टेजेस, ठीक है, बट यहाँ पे कोई ऐसी स्टेज नहीं दी वाइगोत्स्की ने, नो स्टेज, कोई भी स्टेज नहीं दी है। जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट हम पढ़ चुके हैं, स्कैफोल्डिंग हम पढ़ चुके हैं यूट्यूब पर भी, तो ये वाइगोत्स्की ने दिया है। अगर जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट आपको नेक्स्ट टाइम question पूछा जा सकता है कि ये किसने दिया है, तो ये वाइगोत्स्की ने दिया है, स्कैफोल्डिंग, ठीक है। स्कैफोल्डिंग का मतलब क्या होता है, आ, आपका जब एक जो टीचर है वो सपोर्ट बन जाएगा, बच्चे को पढ़ाने के लिए। और जोन ऑफ प्रॉक्सिमल का क्या है कि पहले बच्चा खुद से तैयारी करेगा, फिर बाद में वो टीचर की हेल्प लेगा पढ़ाई करने के लिए। इक्विलिब्रेशन ये हम पढ़ चुके हैं, असाइमिलेशन एंड एकोमोडेशन में बैलेंस करना, स्कीमा भी हम पढ़ चुके हैं, अडेप्शन पढ़ चुके हैं, असाइमिलेशन एंड एकोमोडेशन ये पढ़ चुके हैं। रोल ऑफ लैंग्वेज यहाँ पर क्या है, इकोसेंट्रिक स्पीच है यहाँ पर, ठीक है, बस इतना खास नहीं है। फिर support children to explore their world and discover knowledge, establish opportunity for children to learn with the teacher and more skilled. देखो समाज से सीख रहा है यहाँ पे, जो बच्चा है वो समाज से सीख रहा है यहाँ पे वेगोस्टे में। अगर वेगोस्टे का आप सिंपल सा अगर मैं आप लोगों को बात बताऊं वेगोस्टे की, तो समाज, जो बच्चा है वो समाज से सीखेगा वेगोस्टे में, जो वेगोस्टे ने बोला है, ली वेगोस्टे ने। और यहीं अगर इसके ऑपोजिट हम कॉग्निटिव डेवलपमेंट की बात करें तो उन्होंने बोला है कि कहीं ना कहीं बच्चा उसकी जो मेंटल एबिलिटी है, जो उसका मस्तिष्क कह रहा है, जो उसका मस्तिष्क उसका साथ दे रहा है, कि मीन्स वो अपनी बुद्धि अपनी समझ का यूज कर रहा है कहीं ना कहीं, ये मानना था उनका। जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो रहा है वैसे वैसे उसके एक्सपीरियंसेस बढ़ रहे हैं, ये मानना था जीन पियाजे का। होगी ये पीडीएफ रितुराज जी अपलोड, कल भी मैंने पीडीएफ अपलोड की है एंड वेरी गुड रिप्लाई किया है सबने। सेंसरी, प्री ऑपरेशनल, कंक्रीट और फॉर्मल भी है, लास्ट फोर स्टेजेस हैं। कौन सा परमदीप जी, सेकंड बता दो कौन सा डिफरेंस वाला, सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट, कॉग्निटिव कंस्ट्रक्ट, कंस्ट्रक्ट का मतलब होता है नॉलेज का निर्माण करना, ज्ञान का निर्माण करना, सोच समझ के। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दस बातें बोल दूं तो आप सोच समझ के मुझे रिप्लाई करोगे कि मैम सही बोल रहे हैं कि गलत बोल रहे हैं, वो होता है कंस्ट्रक्टिविस्ट। हाँ चेक कर लेना एक बार, कर दी है पीडीएफ अपलोड, कल ही कर दी है। फेजेस ऑफ टीचिंग भी कर दी है और कल वाली पीडीएफ ही अपलोड कर दी है। Assessment, evaluation and important theories जो अभी पढ़ा रही हूँ सारा अपलोड कर दिया है कल ही। चलिए next, okay good. Social learning theory की अगर हम बात करें, ये हमने कहीं ना कहीं यूट्यूब पे भी किया है, यस या नो? या फिर सोशल ऑब्जर्वेशन थ्योरीज को अगर हम बोले, किया था यूट्यूब पर भी, यस या नो? हाँ जी। Social learning theory suggests that social behavior is learned by observing and imitating the behavior of others. किसी और के बिहेवियर से सीखना, किसी और के बिहेवियर को ऑब्जर्व करना और किसी और के बिहेवियर की नकल करना।
सामाजिक शिक्षण सिद्धांत, सामाजिक शिक्षण सिद्धांत बताता है कि सामाजिक व्यवहार दूसरों के व्यवहार को देखकर और उसकी नकल करके सीखा जाता है। मनोवैज्ञानिक अल्बर्ट बंडूरा, ये इंपॉर्टेंट है। सोशल लर्निंग, अगर आ गया सोशल लर्निंग तो हो जाएगा आपका एल्बर्ट बंडूरा, अगर आ गया सोशल कल्चर तो हो जाएगा लेव वाइगोत्स्की। सामाजिक शिक्षण, ठीक है, तो आ जाएगा आपका एल्बर्ट बंडूरा, और अगर आ गया आप लोगों का सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत तो हो जाएगा आपका लेव वाइगोत्स्की, इन्होंने दिया है ये। ओके जी, यही इंपॉर्टेंट था इसमें, इतना इंपॉर्टेंट है इसमें। ऑब्जर्विंग या फिर इसको ऑब्जर्वेशन भी बोला जाता है, सोशल ऑब्जर्वेशन थ्योरी, या फिर इसको सोशल, अ, मॉडलिंग या इमिटेशन भी बोला जाता है। ओके, यहाँ पर बस मैंने इतना बताया कि जो एक बच्चा है वो किससे सीखेगा, वो सीखेगा जी समाज को ऑब्जर्व करके, किसी और को वो ऑब्जर्व करेगा कि ये क्या कर रहा है और उसकी नकल करेगा। तो बात कहीं ना कहीं सेम टू सेम रहती है, जो ये थ्योरीज बनी होती है बस थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है, लिटिल बिट, तभी न्यू थ्योरी बन के आएगी। अगर कोई भी डिफरेंस ना लेकर आए तो फिर वो थ्योरी नहीं बनेगी। अब मुझे भी अगर सोशल लर्निंग थ्योरी का पैराडॉक्स लेकर आना है या फिर इनकी क्रिटिसिज्म करनी है तो मुझे कहीं ना कहीं हल्का सा भी एक क्लू मिल गया या फिर एक डिफरेंस मिल गया तो वो थ्योरी बन जाती है फिर। बाकी वो फिर एक्सेप्टेबल होनी चाहिए, जब थीसिस बनाते हैं तो तीन चार यूनिवर्सिटीज उसको वेरीफाई करती है। Okay, let's start next. The social learning theory important है ये। The has four processes that help determine whether a new behaviour is acquired. अभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट देख में चार मध्यस्थ प्रक्रिया है जो यह निर्धारित करने में सहायता करती है कि कोई नया व्यवहार अर्जित किया गया है या नहीं, कोई नया व्यवहार अर्जित किया गया है या नहीं, इसके चार मध्यस्थ प्रक्रिया है मेडिटेशनल, ठीक है। Social learning by Albert Bandura, social culture yes by Lev Vygotsky. हाँ जी, बहुत बार पूछा गया exam में ये, बहुत बार, following the, uh, match, match the following में। अब यहाँ पर इसके चार मध्यस्थ प्रक्रिया है, कोई नया व्यवहार अर्जित किया गया है या नहीं, ठीक है, whether a new behaviour is acquired और नॉट, क्लियर है। तो first of all attention, the degree to which we notice the behaviour, वह डिग्री जिस ह-, हद तक हम व्यवहार को नोटिस करते हैं, अटेंशन, ठीक है, जैसे हम बोलते हैं ना ध्यान, ध्यान देना, हम किसी को नोटिस कर रहे हैं। नेक्स्ट देखेंगे retention, how well we remember the behaviour, हम व्यवहार को कितनी अच्छी तरह याद रखते हैं, ठीक है। अब मान लो कि मैंने ध्यान दिया किसी के व्यवहार पर, फर्स्ट किसी के व्यवहार पर मैंने ध्यान दिया, अब उस व्यवहार को मैं कितने टाइम तक याद रखूँगी, उस बिहेवियर को मैं कितने टाइम तक याद रखूँगी, वो क्या हो जाएगा, रिटेंशन। और ये भी एग्जाम में question आया था रिटेंशन, अभी जब हमने pyq करा था। रिटेंशन का क्या मतलब होता है कि जब हमने कोई चीज देखी होती है, फॉर एग्जाम्पल आपने देखी होगी कभी पीके मूवी, क्लियर है? अगर मैं भी पूछे, पूछूँ आपसे कि पीके मूवी में क्या क्या था, तो आप क्या करोगे, आप याद करने की कोशिश करोगे कि हाँ देखी तो है मैंने, देखी तो है, बट आप पीछे जाओगे, आप अपने माइंड को यूज करोगे और आप याद करने की कोशिश करोगे कि पीके मूवी में क्या क्या था, तो उसको बोलेंगे रिटेंशन। ध्यान से देखी होगी मूवी, पीके मूवी ऑब्वियसली, ठीक है। अब उस पीके मूवी को देखा होगा तो तीन चार साल या पाँच साल पहले देखा होगा कभी। मैं पूछ रही हूँ आपसे कि पीके मूवी में क्या क्या था, तो आप क्या करोगे, उसको याद करने की कोशिश करोगे। क्लियर है? लाइक किसी से प्यार से बात की, लाइक किसी ने गुस्से से बात की, बिहेवियर याद रखना। हाँ, ये भी बिहेवियर में हो जाएगा, ठीक है। वो आपके अपने निमोनिक है, आप जैसा मर्जी बना लो। अटेंशन हो जाएगा। हाँ, आपसे किसी ने प्यार से बात की, आपसे किसी ने नफरत से बात की, ठीक है। अब देखो रिटेंशन, रिप्रोडक्शन, अगेन देखो रिटेंशन से मिलता जुलता है कहीं ना कहीं। The ability to perform the behaviour, अब क्या हुआ, व्यवहार को निष्पादित, अब आप उसको वैसा ही करने की कोशिश करोगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर एक बेस्ट एग्जाम्पल की बात दूँ, आपका मॉडल कौन है, मीन्स कि कौन आपको सबसे प्यारा लगता है, रिप्लाई करो कि जिसको आप फॉलो करना चाहते हो या फिर जो भी आपके लिए आदर्श है, पहले आप उस पर ध्यान दोगे, उसकी बातों पर, ठीक है। फिर आप उसको जब मान लो अब वो एट अ टाइम तो आपके सामने नहीं है, हाँ जी, कोई भी रिप्लाई दो, आपको सबसे बेस्ट कौन लगता है कि हाँ मुझे इसके जैसा बनना है, या फिर, अ, आपके लिए जो आदर्श है, फेवरेट हीरो हीरोइन, जो भी, फास्ट रिप्लाई करो, कौन है आपका आदर्श? आदर्श कहाँ, Khan sir, Khan sir, okay ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल खान सर है आपके आदर्श, ठीक है। खान सर पे आपने ध्यान दिया, ठीक है, उनको देखा। अब क्या हुआ कि एट अ टाइम तो नहीं उनको अपनी आँखों के सामने रखोगे, अ-, अगर आपने उनकी कोई बात अपने जीवन में लागू करनी है तो आप क्या करोगे, उस बिहेवियर को, ठीक है, रिटेंशन करोगे। मीन्स कि, अ, हम व्यवहार को कितनी अच्छी तरह से याद रख सकते हैं कि जो भी उनका व्यवहार था। फिर रिप्रोडक्शन करोगे कि आप भी वैसा ही बनने की कोशिश करोगे। To ability to perform the behaviour, वैसा, वैसा बिहेवियर परफॉर्म करने के लिए आप ट्राई करोगे। माय मदर, पेरेंट, हाँ ठीक है, गुड गुड, ओके, आप वैसा ही बनने की ट्राई करोगे। और motivation, the will to emulate the behaviour. Emulate का अगर हम, अ, सिंपली मीनिंग में आपको बताऊँ कि एमुलेट आपका क्या होता है, एमुलेट का मीनिंग होता है कि जस्ट आप वैसा ही करते हो जैसा आपका जो आदर्श है, आप जिसको भी अपना आदर्श समझते हो, एज इट इज आपने उसको वैसा ही फॉलो कर लिया। To tr-, to try to do, uh, something as well as और बेटर देन समबडी, मीन्स उससे भी बेटर आपने अच्छा कर लिया, या फिर उसके जैसा आप एक्यूरेट करने लगे और उससे भी अच्छा कर लिया आपने, किसी को कॉपी कर लिया।
क्लियर है जी? हाँ, तो अगर मैं देखो, अगर मैं आप लोगों की आदर्श हूँ, प्रियंका मैम आपकी टीचिंग मुझे अच्छे से समझ में आती है, ओके थैंक यू जी शिवांगी जी। अब देखो अगर सपोज मैं आप लोगों की आदर्श हूँ तो आप क्या करोगे कि जैसे मैं पढ़ाई करती थी, आपने मुझे मुझ पर ध्यान दिया, फिर उसको रिटेंशन किया, फिर रिप्रोडक्शन किया, आपने परफॉर्म करने की ट्राई की उसी तरह से, और फिर आप एज इट इज वैसे ही उसको करने लगे। मीन्स आप एक प्रेरित बन गए और आप एक मोटिवेटर बन गए। प्रेरणा, व्यवहार का अनुकरण करने की इच्छा। अब ये आपके लिए क्या हो गया, सॉरी मोटिवेटर नहीं बने आप, ये आप लोगों के लिए मोटिवेशन होगी कि आपने अनुकरण स्टार्ट करना शुरू कर दिया। जब हम अपने आदर्श को फॉलो करते हैं तो कहीं ना कहीं हम मोटिवेट होते जाते हैं, क्योंकि जब हम उसके जैसा बनना शुरू कर देंगे तो कहीं ना कहीं मोटिवेशन आ जाती है। आपको बनना है असिस्टेंट प्रोफेसर, क्लियर है? असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है। जब आप एज इट इज वैसा ही करना स्टार्ट कर दोगे जैसे कि असिस्टेंट प्रोफेसर होते हैं, तो आपके अंदर एक मोटिवेशन की भावना जाग जाएगी। आप ध्यान दोगे असिस्टेंट प्रोफेसर पे, फिर आप उस पर याद करोगे उसकी चीजों को, फिर आप रिप्रोडक्शन करोगे, परफॉर्म करने की ट्राई करोगे, और जब आप बार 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 अनुकरण करते रहोगे तो आप मोटिवेट हो जाओगे, कहीं ना कहीं आपको वो करना आ जाएगा, पढ़ाना आ जाएगा एज असिस्टेंट प्रोफेसर। क्लियर है? मुझे नहीं लगता ये कोई ज्यादा टफ था। क्लियर है? यस या नो? हाँ, अब देखो जो आपकी सोशल लर्निंग थ्योरी है, या फिर आप लोग बोलो कि आपकी जो सोशल ऑब्जर्वेशन थ्योरी है, ऑब्जर्वेशन, या फिर आप लोग बोलो मॉडलिंग। अब मॉडलिंग का मीनिंग मैंने बताया था आपको, वो मॉडल नहीं हीरो हीरोइन वाला, यहाँ पे आदर्श की बात हो रही है कि जो हमें सबसे बेटर लगता है और जिसके जैसा हम बनना चाहते हैं, या फिर जिसकी राहों पर मीन्स के पद चिन्हों पर बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, जिसके पद चिन्हों पर हम चलना चाहते हैं उसको बोलते हैं मॉडलिंग। और नेक्स्ट है आपका इमिटेशन, इसी में ही आएगा ये भी, नकल करना किसी के बिहेवियर की। क्लियर है? सोशल लर्निंग ऑब्जर्वेशन में यहाँ पे जो आप लोगों की चार प्रक्रियाएँ बताई हैं, ठीक है, मध्यस्थ बताया है, आप एज इट इज उसको सीक्वेंस में याद रखोगे, आपसे पूछा जा सकता है नेक्स्ट टाइम, क्योंकि अभी 2023 में सिर्फ इनके ऑथर्स पूछे जा रहे थे या फिर इनके मीनिंग पूछे जा रहे थे, बट आपसे सीक्वेंस पूछने इन्होंने बहुत स्टार्ट कर दिया है, चाहे आप सीक्वेंस की बात ले लो, चाहे प्रोसेस की बात ले लो, फिर चाहे इवन देन आपका PaperFirst हो या फिर आपका पेपर सेकेंड हो, सीक्वेंस बहुत ज्यादा पूछने इन्होंने स्टार्ट कर लिया। तो आप क्या याद रखोगे, अटेंशन मीन्स कि ध्यान देना, रिटेंशन याद रखना उस चीज को, और आफ्टर दैट क्या था आपका रिप्रोडक्शन और आपका मोटिवेशन। ये सीक्वेंस में एज इट इज याद रखोगे, exam में पूछा जा सकता है। Attention, retention, reproduction and motivation. लिख दो आप भी साथ के साथ। सूची में ना बोर्ड सीखना है, मोहम्मद लीसा क्या है, मुझे असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है। यस, हाँ ठीक है। तो जब आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए कोई ना कोई तो आदर्श होगा जिसको फॉलो करोगे, और जब आप उसको फॉलो करोगे तो आप भी उसी जगह पे पहुँच जाओगे, क्योंकि जो हम जो चीज हम सोचते हैं, जिन लोगों के साथ हम रहते हैं, कहीं ना कहीं हम वैसे ही बन जाते हैं। हमें अगर मैं आप लोगों को अपना एग्जाम्पल दूं, मेरे ऑलमोस्ट जितनी मेरी फ्रेंड्स हैं ऑलमोस्ट NET JRF qualified है, ठीक है, तीन चार जितनी भी है NET JRF क्वालिफाइड है।
तो आप जैसा सोचते हो आप वैसा बन जाते हो। जैसा फिर अब वो आप लोगों के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर आप लोगों के लिए एक मॉडल है, ठीक है, एक आदर्श है, और कहीं ना कहीं आप जब उसके पद चिन्हों पर चलोगे तो ऑब्वियसली आप भी वही बन जाओगे आने वाले टाइम में। अटेंशन दोगे, रिटेंशन करोगे, रिप्रोडक्शन करोगे एंड मोटिवेट हो जाओगे, उसी का ही अनुकरण करोगे। Okay, attention, retention, reproduction and motivation, very good. तो आप लोगों के लिए देखो एक और तरह से ये इजी हो गया कि आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आप उसी पे ध्यान दोगे, फिर उसी को याद करोगे और फिर उसके ज-, परफॉर्म करोगे और वो ही उसी को बार-बार अनुकरण करोगे और आप एज वेल एज या फिर उससे बढ़कर आपको नॉलेज आ जाएगी। ओके, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट। अब देखो जो आपकी बिहेवियरिस्टिक थ्योरी है, लर्निंग थ्योरी, यहाँ पे या तो आपको अगर जॉन वाटसन दिया होगा, ठीक है, तो ये सही हो जाएगा। और बिहेवियरिस, बिहेवियरिज्म वाली आपकी थ्योरी और किसने दी थी? बी एफ स्किनर ने। बी एफ स्किनर ने दी थी आप लोगों की ऑपरेंट कंडीशनिंग थी आप लोगों की। वो ऑपरेंट कंडीशनिंग कौन सी कंडीशनिंग थी जिसमें रैट का एग्जाम्पल था? रैट का क्या एग्जाम्पल था? Reward and punishment, means reinforcement, positive reinforcement भी हो सकता है और सेकंड, uh, नेगेटिव रीइंफोर्समेंट भी हो चुका है। ये हम कर चुके हैं। यहाँ पर मैं इसलिए लेकर आई हूँ आपको behaviouristic learning theory emphasis how people, how people interact with their environment over time. These interactions called stimuli from particular behaviour, stimuli या फिर स्टिमुलस, रिस्पॉन्स एंड स्टिमुलस। कोई बताएगा मुझे स्टिमुलस का मीनिंग क्या है? बताया है क्लास में, पढ़ाया है आप लोगों को। हाँ जी, स्टिमुलस का मीनिंग बताइए प्लीज जल्दी, क्या है स्टिमुलस एंड रिस्पॉन्स? पढ़ाया था क्लास में, इतना भी बता दूं कंडीशनिंग में था। बोलिए स्टिमुलस का मीनिंग क्या है? अटेंशन को ले कोई थिंग। हाँ जी, वेरी गुड। जो आपके आसपास है, ठीक है, आसपास तो आपकी बहुत सारी चीजें हैं, बट आपका ध्यान पर्टिकुलर कहाँ जा रहा है, क्लियर है, उसको बोलते हैं हम स्टिमुली या फिर हम उसको बोलते हैं स्टिमुलस। अब ये भी वही बात कर रहा है कहीं ना कहीं, behaviouristic learning theory, how people interact with their environment over time, these interaction called stimuli from particular behaviors. John Watson is largely seen as the father of behavioral, uh, behavioral psychology. Uh, through he never claimed to have founded the discipline. तो आपका जो इंपॉर्टेंट रहने वाला है behaviouristic learning theory John Watson, ये है यहाँ पर इम्पोर्टेंट। और ये वाला व्यवहारवादी शिक्षण सिद्धांत इस बात पर जोर देता है, हिंदी वाले देख ले प्लीज ध्यान से, कि लोग अपने पर्यावरण के साथ कैसे बातचीत करते हैं समय के साथ, ये अंत क्रिया जिन्हें उत्तेजना कहा जाता है, कि मीन्स कि जो भी उनके, अगर हम एनवायरमेंट की बात करें, ठीक है, तो एनवायरमेंट क्या है आपका, किसको बोला जाता है एनवायरमेंट? आपके आसपास की दुनिया एनवायरमेंट है, क्लियर है? आपके आसपास की दुनिया एनवायरनमेंट है। यस, अट्रैक्टिंग थिंग भी बोल सकते हो आप स्टिमुलस को। और उसके बाद जो आपका रिस्पॉन्स रहता है, एस आर तो आपको पता है, क्लासिकल कंडीशनिंग में क्या था आपका, एस आर था, स्टिमुलस रिस्पॉन्स। ऑपरेंट कंडीशनिंग में आपका क्या था, रिस्पॉन्स एंड स्टिमुलस था, ऑपोजिट था ऑपरेंट कंडीशनिंग में तो। वेरी गुड, पढ़ रहे हो लग रहा है, ठीक है, हाँ याद है आप लोगों को, ठीक है। आपका सराउंडिंग हो गया, आपका एनवायरनमेंट, कैसे बातचीत करते हैं, कैसे आप चीजों को देखते हो, कहीं ना कहीं वही बात नहीं बोल रहे हैं जितने भी आप लोगों को ये दिख रहे हैं साइकोलॉजिस्ट, कहीं ना कहीं मिलती जुलती बातें नहीं इन लोगों की। जीन पियाजे की, चाहे आप वेगोस्टे की देख लो, नहीं जीन पियाजे और वेगोस्टे तो ऑपोजिट थे एक दूसरे के। ओके, तो ये वाला आपका जो फादर ऑफ बिहेवियरल साइकोलॉजी होगा जॉन वॉटसन, वॉटसन इंपॉर्टेंट है ये। व्हाट्सएप कर दो चाहे इसका निमोनिक बना दो आप, व्हाट्सएप से भी सीखते हैं मैम हम हमारे एनवायरनमेंट में क्या चल रहा है। मीन्स कि अब देखो, अब ऐसा तो है नहीं कि इसका देखो निमोनिक बेस्ट बना सकते हैं हम लोग, क्या निमोनिक बना सकते हो, व्हाट्सएप में बने होते हैं मैम ग्रुप, ठीक है, फैमिली से मिलने का टाइम तो है नहीं, जाने का टाइम है नहीं इतना, आजकल तो ग्रुप बने तो बस हम वहां से ही सीखते हैं कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ठीक है। तो जॉन व्हाट्सएप, जो जॉन था वो व्हाट्सएप चलाता था, ऐसा बना लो निमोनिक याद रखने के लिए। ओके मैम, ये सारे मिलकर हमारे दिमाग को तेज कर रहे हैं ऑल गुरु, यस वेरी गुड। ये छोटी चीजों मीन्स ये रखो आपकी बारीकी से ये चल रही है, छोटी छोटी चीजों का बता रही है, डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं छोटी छोटी चीजों को कि किस में क्या कमी रहेगी। अगर मिस एफरी ने कोई थ्योरी लिखी है, ठीक है, तो शिवांगी उसी पे दूसरी थ्योरी लेकर आएंगे, थोड़ी सी कमी निकाल के, थोड़ी सी ऐसे ही थ्योरीज बनती है, थोड़ी थोड़ी कमियां निकाल कर। नेक्स्ट चलिए, बी एफ स्किनर मैं इसलिए लेकर आई यहाँ पे कि जो आपकी बिहेवियरिस्टिक थ्योरी है या फिर बिहेवियर है, आप कहीं कंफ्यूज ना हो जाओ कि जॉन वॉटसन भी बोला मैम ने और फिर मैम ने ये भी बोला बिहेवियरिज्म जो है आपका बी एफ स्किनर ने भी दिया है, रेडिकल बिहेवियर दिया है इन्होंने, रेडिकल बिहेवियरिज्म। ये भी वही बात बोलता है कि आप अपने एनवायरनमेंट से कैसे सीखते हो, क्या आपको स्टिमुलेट करता है, ठीक है। और ये दोनों question एक साथ नहीं आएंगे, अलग अलग आएंगे। अगर जॉन वॉटसन दिया होगा बिहेवियरिस्टिक में तो जॉन वॉटसन करोगे, और अगर आपका ऑपरेंट कंडीशनिंग दिया होगा, वैसे तो रीइंफोर्समेंट या ऑपरेंट कंडीशनिंग दिया होगा तो फिर आप करोगे B F Skinner, father of behavioural psychology. हाँ जी मोहम्मद जी। Radical behavior, a psychological concept that develop into how our environment influence our state of mind, कि जो आपका एनवायरनमेंट है वो किस तरह से आपको अट्रैक्ट करता है, ठीक है, किस तरह से आपको अट्रैक्ट करता है आपका एनवायरनमेंट। आप क्या क्या सीखते हो अपने एनवायरनमेंट से? एनवायरनमेंट मीनिंग आपका सेम है, वही आपके आसपास की चीजें, सराउंडिंग।
The power to affect change और कंट्रोल समबडी एंड समथिंग, व्यक्ति या वस्तु को प्रभावित, परिवर्तन या फिर नियंत्रित करने की शक्ति। ओके जी, behaviourism and behaviouristic John Watson, हाँ ठीक है, ठीक है कविता जी, वैसे लग जाएगा पता, जब आपको question आएगा ये लग जाएगा। व्यवहारवाद की कई अवधारणाएँ जो आज आम हैं, जैसे सकारात्मक, नकारात्मक, ऑपरेंट कंडीशनिंग, वैसे तो ज्यादातर ये ऑपरेंट कंडीशनिंग देते हैं, ठीक है, और बिहेवियरिज्म, रेडिकल बिहेवियरिज्म, ये भी यही बोलते हैं कि जो आपका एनवायरनमेंट है वो किस तरह से आपको इन्फ्लुएंस करता है। B F Skinner, result positive और नेगेटिव, हाँ, और साथ के साथ रीइंफोर्समेंट भी लिख लेना। सम टाइम इन्होंने एक और चीज बताऊँ मैं आपको, जो ऑपरेंट कंडीशनिंग वाली कैसे question घुमाते हैं, रिवॉर्ड पनिशमेंट दे देंगे, और रिवॉर्ड पनिशमेंट की बात करें तो ये क्या है, पॉजिटिव और नेगेटिव रीइंफोर्समेंट, कई बार ये रीइंफोर्समेंट दे देंगे, कई बार फिर आपको ये पॉजिटिव और नेगेटिव दे देंगे, तो कंफ्यूज मत होना, सेम है सारा, ठीक है। पॉजिटिव नेगेटिव मीन्स रीइंफोर्समेंट कि किस चीज को बार बार किया जाए ताकि रिवॉर्ड मिले, जैसे कि हमने रैट वाला पढ़ा था, जब रैट को एक पिंजरे में बंद किया तो वहाँ पे रेड ब्लू लाइट थी, तो उसने जब एक लाइट दबाई खाना निकला, ठीक है, तो वो उसके लिए रिवॉर्ड था। एक लाइट उसने, एक बटन उसने और दबाया तो ब्लू लाइट, अ, आपकी पॉपअप हुई और वहाँ से क्या निकला, उसको शॉक लगा, ठीक है, तो वो उसके लिए पनिशमेंट बन गई। तो जो तो रिवॉर्ड है वो तो बार बार दोहराएगा वो, वैसे कर चुके हैं हम ये लोग। Ma'am PDF format invalid show हो रहा है, चेक कर लिया यशवंत जी आपने? एक्चुअली आप इसमें ना ऐप में कोई प्रॉब्लम चली है, पर पीडीएफ तो अपलोड कर दी थी मैंने। आ, कोई नहीं, मैं रीचेक कर लूँगी एक बार, रीचेक कर लूँगी एक बार। वेरी गुड। और कुछ थ्योरीज मैंने आप लोगों की यूट्यूब पर करवाई है, उनको भी देख लेना प्लीज एक बार। अब हम चलते हैं किस पर, जनरेशन्स पर। ये सेशन होता है जी आपका एंड, और आपकी इसका टॉपिक सेशन तो नहीं है आपका एंड, सॉरी सेशन तो ना आपका दिसंबर में, ठीक है। ये टॉपिक आपका एंड होता है जी, और इसकी पीडीएफ मैंने आपको सेंड कर दिया है यहाँ तक, ओके, सेंड कर दी है पीडीएफ। कम्युनिकेशन का भी, क्या कम्युनिकेशन का यशवंत जी, कम्युनिकेशन का भी ऐप में फिर कोई प्रॉब्लम चल रही है, कल से लेकर चल रही है, अनाउंसमेंट ही नहीं हो पा रही मुझसे, तो सब कुछ मिल जाएगा, एरर होगा कोई टेक्निकल एरर। समझ आ गया सभी को? ओके गुड। अब हम देखते हैं जनरेशन्स, इंपॉर्टेंट है। अब हम उस टॉपिक पे जा रहे हैं जो कि आपका andragogy, pedagogy, sorry andragogy, pedagogy, हाँ पेडागॉगी, एंड्रागॉगी एंड ह्यूटागॉगी, ठीक है।
उस कंसेप्ट पे जा रहे हैं इसके बाद, जनरेशन के बाद। The generation covered in the theory are, कौन कौन सी जनरेशन है जी, ये भी exam में पूछी जाती है। आप कौन सी जनरेशन से हो, आप कौन सी जनरेशन से हो? अगर मेरी बात की जाए तो मैं तो वाई जनरेशन से हूँ, जनरेशन 1981 टू 1996, इसके बाद ही रख लो आप जी, जी जनरेशन से, ठीक है। आप जेड बोलो जी बोलो सेम बात है, पोस्ट मिलेनियल, पोस्ट मिलेनियल इस जनरेशन से है जी हम। आप बताओ आप कौन सी जनरेशन से हो? इस वाले जनरेशन से है जी हमारा नाता, यहाँ फिर यहाँ। <laughs> ट्वेंटी, ट्वेंटी फर्स्ट जन, अभी मैं सेंचुरी की बात नहीं कर रही, जनरेशन की बात कर रही हूँ, सेंचुरी की बात नहीं कर रही हूँ, generation जी। ओके, 1997 टू 2012, ओके जी से हो आप, ठीक है। हाँ मेरा भी, मेरा तो मिलेनिया, मिलेनियन ये वाला रख लो आप 1996 वाला, ठीक है, 99, हाँ जी वाई जनरेशन है ये एक्चुअली, मिलेनियन वाली आपकी वाई जनरेशन है। रविंद्र कुमार जी, जी जी वाला कहाँ है यहाँ पे? जी कौन सा है? ग्रेटेस्ट जनरेशन, भूत तो नहीं आगे कहीं हमारी क्लास में? ग्रेटेस्ट जनरेशन बोल रहे हो? Okay, the generations covered in the theory are greatest generation, ये भी पढ़ेंगे डिटेल में, बोर्न सिरका। और अगर हम सिरका की बात करें तो सिरका का क्या मीनिंग रहता है आपका? इसको बोलते हैं अप्रोक्सीमेटली या फिर लगभग। यहाँ पे आप देख सकते हो सिरका क्या है, अप्रोक्सीमेटली या फिर आपका लगभग। नो नहीं रहेगी रुचि, बाबा आजम की जनरेशन, अच्छा ओके। नहीं, अगर आपकी देखो कोर्स की वैलिडिटी खत्म हो जाती है ना तो रिकॉर्डेड क्लास भी नहीं मिलेगी आपको, फिर नहीं मिलेगा आपको कुछ भी, फ्री में कुछ नहीं मिलता यहाँ, नहीं मिलेगा आप लोगों को। फिर आपको यूट्यूब क्लास मिलेगी, ठीक है, क्योंकि आपकी पेड क्लासेस है। और वैसे मुझे नहीं लगता कि आप लोगों की बहुत ज़्यादा फीस है, 2000 तो फीस है, 2 या 3000, ठीक है। और अगर आप ऐसे देखोगे तो netjrf की तैयारी करने वालों की 10-15 इस तरह से फीस है, छः पाँच से तो ऊपर ही है मैक्सिमम कोर्सेज के, अगर कहीं और हो अकेडमीज तो। चलो कोई नहीं, लेट्स स्टार्ट। हमारा टॉपिक क्या है? ग्रेटेस्ट जनरेशन बॉर्न सिरका 1901 टू 1924। ये उस जनरेशन के लोग हैं जो कि बॉर्न कब हुए हैं, कब इनका जन्म हुआ है, 1901 से लेकर बिटवीन 1901 बिटवीन टू 1924।
साइलेंट जनरेशन सिरका, ठीक है, सिरका का मतलब आपका लगभग है महानतम पीढ़ी, मूक पीढ़ी, बेबी बूमर्स, पीढ़ी एक्स, सहस्त्राब्दी पीढ़ी, जैन, ये क्या है, जैन जे, अच्छा G generation, generation alpha, okay, generation alpha. Silent generation आपका 19, ये ईयर याद रखने पड़ेंगे आप लोगों को, इंपॉर्टेंट है ये जो यहाँ पर ईयर दिए दिए हैं ना, ये आपको याद रखने पड़ेंगे। सिरका 1925 बिटवीन टू 1945, बेबी बूमर सिरका 1946 बिटवीन टू 1964, generation X सिरका 1965 टू 1980। ये एज इट इज आपको याद रखने पड़ेंगे। देखो जो तो फैक्ट है उसको तो एज इट इज याद रखना पड़ेगा, इसमें तो आप कोई भी हेर फेर नहीं कर सकते हो। ये तो आपका फैक्चुअल क्वेश्चंस बनने वाले हैं यहाँ पर, ये एज इट इज आपको ये ईयर याद रखने पड़ेंगे। अब ये आप एक दिन में करो, दो दिन में करो, मल्टीपल टाइम रिवीजन करो, ये आप पे डिपेंड है, याद हो तो आपको करना पड़ेगा ये। मिलेनियल, मिलेनियल जनरेशन ये होती है जी आपकी, वाई भी इसको बोला जाता है, ओके, वाई भी इसको बोला जाता है, इंपॉर्टेंट है ये बहुत बार। GENERATION X और जनरेशन वाई से बहुत बार question बने हैं एंड आपका ग्रेटेस्ट जनरेशन से भी बहुत बार क्वेश्चंस बने हैं। जनरेशन जी बोलो या फिर जनरेशन जेड बोलो, आपका सेम है। ये है आपका पोस्ट मिलेनियल, जहाँ पे पोस्ट लग गया इट मीन्स कि ये इसके अपोजिट चला जाएगा। सिरका नाइनटी, नाइनटी सेवन बिटवीन टू 2012, ठीक है, जनरेशन अल्फा 2010। हाँ मैम हम लोग जी जनरेशन में है ना? हाँ जी आप लोग जी जनरेशन में है जी, 1997 टू, बाकी तो आपकी डेट ऑफ बर्थ पे डिपेंड रखता है। चलिए नेक्स्ट एक टॉपिक तो कर ही लेंगे हम, ग्रेटेस्ट जनरेशन वाला तो कर लेंगे। अब देखो अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बात करूं, जो आपकी ग्रेटेस्ट जनरेशन थी, the greatest generation is termed used to describe those Americans, important है ये जो अमेरिकन, अब अमेरिकन की जगह यहाँ पर कुछ और भी दिया हो सकता है एग्जाम में, ठीक है। Who grew up during the greatest depression, अब डिप्रेशन क्यों था जिनको, ठीक है, इसका हम एक स्टोरी सी बना लेंगे ताकि आपको याद रहे। Greatest depression and fought, fought का मतलब क्या होता है आप लोगों का? लड़ाई। फॉट का मतलब क्या है? लड़ाई। इन वर्ल्ड वार सेकेंड, उस टाइम पे। अब हम क्या इसका एग्जांपल बनाएँगे कि जब लड़ाई झगड़े होते हैं तो कहीं ना कहीं डिप्रेशन रहता है उस कंडीशन में। अगर देश में भी देखो आप लड़ाई झगड़े होंगे तो डिप्रेशन रहेगा ना, जब वहाँ पे लड़ाई चल रही थी रूस की, चीन की, ठीक है, तो कहीं ना कहीं सारी कंट्रीज परेशान थी। ओके, ध्यान दे रहे हो बात पे कि नहीं, कंसेप्ट को अंडरस्टैंड कर रहे हो?
फॉट का मतलब लड़ाई, वर्ल्ड वॉर सेकंड, और whose labour helped win it. Greatest generation is thought to have been coined by former NBC nightly news anchor and author Tom Brokaw in his book by same name. ठीक है, ये खास नहीं आपका, बट फिर भी देख लेना एक बार। महानतम पीढ़ी, महान लोग। अगर हम महान लोगों की बात करें तो ये लोग ऐसे होते थे जी, देशभक्ति वाले लोग थे ये, ठीक है, देशभक्ति वाले लोग थे जी ये। महानतम पीढ़ी एक शब्द है जिसका उपयोग उन अमेरिकियों का वर्णन करने के लिए किया जाता है जो महामंदी मीन्स डिप्रेशन के दौरान बड़े हुए और द्वितीय विश्व युद्ध में लड़े। ये देखो जो अंडरलाइन कर रही हूँ इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड वार अगर सेकंड की बात आ जाएगी, ग्रेटेस्ट डिप्रेशन की बात आ जाएगी, सॉरी ग्रेट डिप्रेशन की बात आ जाएगी, ये आ जाएगा आपका ग्रेटेस्ट GENERATION में, ओके, या जिनके श्रम ने इनसे जीतने में मदद की थी, ठीक है, क्योंकि उस टाइम तो देश गुलाम था, देश आपका गुलाम था उस टाइम, 1901 से 1924 के बीच में तो गुलाम था, तो ये देशभक्ति टाइप लोग थे और इन्होंने क्या किया था, अपने देश को आजाद करने के लिए वर्ल्ड वॉर सेकंड हुआ था आपका, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुआ था आप लोगों का, ठीक है। 1941 में आपका वर्ल्ड वॉर फर्स्ट या फिर ऐसा करके इनके कुछ ईयर है, ये भी मैंने यूट्यूब पर करवाया, अभी मुझे एग्जैक्टली इनके ईयर याद नहीं आ रहे, world war one and world war second का, बट यूट्यूब पर करवाया ये। F O U G H T होता है फॉट, लड़ाई, लड़ाइयाँ, हाँ फाइट से बना है फॉट, ओके। अब एक और इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर देख लो please, the greatest generation is also known as the GI, ये भी इसको बोला जाता है जनरेशन और द वर्ल्ड वॉर सेकेंड, ये इंपॉर्टेंट है। महानतम पीढ़ी की, महानतम पीढ़ी को जीआई इंपॉर्टेंट है ये, या द्वितीय विश्व युद्ध की पीढ़ी के नाम से भी जाना जाता है, इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट में बोलेंगे जी जीआई, ग्रेटेस्ट जनरेशन को, ठीक है, ऑल्सो नोन एज जीआई। गुलाम था उस टाइम हमारा देश। देखिए प्लीज ध्यान देना प्लीज बातों पे, ठीक है। ये करेक्टरिस्टिक्स बोलो आप इसके, चाहे आप कीवर्ड बोलो, यहाँ से question बनते हैं, okay, be focus. Now the greatest generation commonly refers to those American, American again repeated, whose, uh, who were born in 90s through in 90s 20. 1901 से लेकर मीन्स आप ये रख लो कि 1900 से लेकर जो 1920 तक के जन्मे लोग हैं। The greatest generation members all lived through the Great Depression, ये हम पढ़ चुके हैं already, and many of them fought in World War Second, ठीक है, मीन्स लड़ाई, फाइट, ठीक है। The individuals have often been described as driven, patriotic. Patriotic कौन लोग होते हैं बता सकता है मुझे कोई?
एक तो हिंदी भी साथ ही दी होती है ना आप लोगों को। हाँ जी बताओ, पेट्रोटिक कौन होते हैं? हाँ रॉन्ग टाइप हो गया था। बोलिए पेट्रोटिक को कौन होते हैं जी, बताइए। Patriotic, having और showing great love for your country, देशभक्त। Having और showing great love for your country, देशभक्त होते हैं ये। एंड टीम प्लेयर्स, ठीक है, मिलजुल कर चलते थे क्योंकि भाई देश को आजाद करना था तो मिलजुल के तो चल, चलना ही पड़ेगा। The greatest generation members also tend to be the parents of baby boomers के पेरेंट्स है ये एक तरह से इनके बाद, ठीक है, बेबी बूमर्स के, ये भी पढ़ेंगे हम, बेबी बूमर्स कौन से होते हैं आपके, ओके। और अगर मैं आपको तीन चार शब्दों में बताऊं जो आपका ग्रेटेस्ट जनरेशन है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप राइट डाउन करो प्लीज अपने पास, discipline, determined and resilient. Discipline, determined and resilient. Resilient का मीनिंग अगर हम पढ़े तो ये सिंपली इसका मीनिंग है strong enough to deal with illness. Discipline, determined and आपका रेसिलेंट, बहुत ज्यादा डिसिप्लिन लोग थे ये। ओके, नेक्स्ट टॉपिक पे मूव करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हिंदी में पढ़ते हैं इसको। ओके, महानतम पीढ़ी आमतौर पर, आमतौर पर उन अमेरिकियों को संदर्भित करती है जिनका जन्म 1900 से 1920 के दशक में हुआ था। महानतम पीढ़ी के सभी सदस्य महामंदी से गुजरे और उनमें से कई द्वितीय विश्व युद्ध में लड़े। इन व्यक्तियों को अक्सर प्रेरित और देशभक्त लिखा था यहाँ पे, ठीक है, आपने रिप्लाई तो कर दिया। और टीम खिलाड़ी के रूप में वर्णित किया गया था। महानतम पीढ़ी के सदस्य बेबी बूमर पीढ़ी के माता-पिता भी होते हैं। ग्रेटेस्ट जनरेशन दीजिए आप लोगों की ये। नेक्स्ट टॉपिक की पीपीटी तो अच्छा ये जो है, अब देखो, among the greatest generation individual tend to have the following characteristic. अगर हम वन वन पॉइंट में देखें तो क्या रहेगा, they are patriotic, they are driven and motivated, they show a strong work ethic, they live, they are frugal. Frugal क्या होता है आपका, frugal consumer and prudent savers. Frugal क्या होता है, डिसिप्लिन। जो नाइन्टीज के दशक के जो लोग थे ना, ये बहुत ज्यादा डिसिप्लिन होते थे। डिसिप्लिन में और क्या बताऊं फिर, डिसिप्लिन तो सिंपल है।
ओके, फ्रूगल होता है आपका using only as much money और food as as is as is necessary. Frugal का मीनिंग आपका वो रहने वाला है using only as much money और food as is necessary. Means ये ऐसे लोग थे कि बस जितना भी इनके पास मनी है, जितना भी इनके पास खाना पीना है, उतना इनके लिए ठीक है। सोच समझ के खर्चा करना और जितना है ये संतुष्ट है उसमें, उन्हें जितनी जरूरत है, जितनी आवश्यकता है, बस उतना ही यूज करेंगे, उसके अलावा नहीं। ओके जी, हाँ जी, अपने काम को अब जहाँ पे देशभक्ति, जहाँ पे पेट्रियोटिक की बात आ गई, देशभक्ति की बात आ गई, तो ये डिसिप्लिन्ड भी है, मोटिवेटेड भी है, और ये एथिक, मतलब अगर आप पहले के टाइम में देखो, ठीक है, पहले के टाइम में बहुत ज्यादा एथिक्स होते थे, और आज की डेट में देख लो अगर आप लोग, अ, अभी हमारा कौन सा ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी चल रही है और कौन सा हमारा दशक चल रहा है, 2022 2023 वाला, इसको बोलते हैं ना फाइनेंशियल ईयर, ये होता है आपका फाइनेंशियल ईयर, नहीं assessment year and previous year, ठीक है, assessment year and previous year, assessment year चल रहा है आपका, ठीक है, 2022, अ, 23 जो भी है, चलो असेसमेंट ईयर और आपका प्रीवियस ईयर है। ओके, हमारा चल रहा है 2022-23। अगर आप पहले जाकर देखो तो पहले लोग बहुत ज्यादा डिसिप्लिन्ड होते थे, बहुत ज्यादा मेहनती होते थे अपने काम के प्रति, अपने लोगों के प्रति, अपने ऑफिस के, ऑफिस तो चलो क्या ही, अपने खेत काम का जो भी था उनका। अगर डिसिप्लिन की मैं बात करूँ तो उस टाइम तो देखो इतनी ज्यादा नौकरियाँ तो नहीं होती होगी, ठीक है, उस टाइम होते होंगे लोगों के पास पशु, तो जब मान लो गाय है, पशु है, तो उनको टाइम टू टाइम चारा देना होता होगा। ऐसा तो नहीं है कि जब, जब मन किया तब चले गए चारा देने। असेसमेंट ईयर 2022 एंड 23, हाँ assessment year and previous year बोला जाता है ना। So thank you so much, class को करते हैं वाइंड अप और कल मिलते हैं सेवन पी एम। जनरेशन पे ही कल भी बात करेंगे। Okay, generation X silent generation इसलिए पढ़ेंगे, ये याद रख लेना प्लीज। ग्रेटेस्ट जनरेशन का जीआई, ग्रेटेस्ट ग्रेट डिप्रेशन, ये तो इजी हो जाएगा, वर्ल्ड वॉर सेकेंड और patriotic. Thank you all of you. PDF check कर लेना, पीडीएफ सेंड कर दिए मैंने कल ही। ओके जी, bye bye, God bless you all, take care.
मैम generation पढ़ने का कॉज बता दीजिए प्लीज़। अभिज्ञान मिश्रा जी, ये टॉपिक है आप लोगों का जो ugc NET के exam में पूछा जाता है, और ये जनरेशन इसलिए पढ़ी जाती है ताकि हम ह्यूमन बीइंग की साइकोलॉजी को अंडरस्टैंड कर पाए कि किस किस तरह से साइकोलॉजी थी। हम सर्च करते हैं एक स्टूडेंट पर, एक लर्नर पर, तो हम बचपन से लेकर भी उसको देखेंगे, जैसे कि थ्योरिस्ट ने दिया है, वेगोस्टे है, चाहे आपका कॉग्निटिव डेवलपमेंट है। अब ये जो जनरेशन है ये दी है आपके अमेरिकन ने, क्लियर है, अमेरिकन यूके वालों ने दी है। अब ये ह्यूमन बीइंग पे कि कैसी कैसी जनरेशन चलती आ रही है अभी तक, और ये बताता है माइंड को कि किस तरह से जो बच्चा है या फिर एक स्टूडेंट है उसका माइंड किस तरह से विकसित हुआ है। ओके, कि पहली जनरेशन में क्या था, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, और आज की जनरेशन में कैसा है एक स्टूडेंट या फिर उसका माइंड किस तरह का है। आज की जनरेशन में अगर हम बात करें तो आज की जनरेशन में वो सेल्फ अवेयर है, इनोवेटिव है, क्रिएटिव है, बट उस टाइम के लोग डिसिप्लिन में आते थे, डिटर्मिनेशन में आते थे और रेजिलिएंट में आते थे। साइलेंट जनरेशन में भी डिफरेंट करेक्टरिस्टिक दिए गए हैं, means year to year study किया जा रहा है लोगों के ऊपर, ह्यूमन बीइंग के ऊपर, इसलिए पढ़ते हैं इसको जनरेशन को। रेजिलिएंट का मतलब होता है आपका कि आपके पास मान लो कितनी भी ज्यादा टफ सिचुएशन हो, आप किस तरह से उस सिचुएशन को हैंडल करते हो, टफ सिचुएशन को, क्योंकि वर्ल्ड वॉर का टाइम था तो बहुत ज्यादा टफ सिचुएशन थी वो, तो उसको किस तरह से हैंडल करना है उसको बोलते हैं रेजिलिएंट। ओके जी, strong enough to deal with illness. हाँ, और ये लोग ऐसे थे कि मीन्स कि बस जितना मिल रहा है, जितना खाना है, जितनी मनी है, आवश्यकता के अनुसार ठीक है। आज की डेट में नहीं ऐसा। अगर आप आज की डेट में ह्यूमन बीइंग को देखोगे तो 1901 का ह्यूमन बीइंग और इतने तो चलो आपने नहीं देखे होंगे, बट अगर आप लोगों ने अपने दादा परदादों को देखा होगा, उनकी सोच में डिफरेंस होगा, उनके काम में डिफरेंस होगा और आप में डिफरेंस होगा। उस चीज को बताने के लिए ये जनरेशन और एनटीए वाले भी इसीलिए पूछते हैं ताकि आपको पता हो कि किस तरह से आपकी जनरेशन चलती आ रही है, बैक एंड से आपको सारी हिस्ट्री पता हो, इसलिए ये जनरेशन टीचिंग एप्टीट्यूड में। और फिर ये कहीं ना कहीं, अ, स्टूडेंट की करेक्टरिस्टिक को भी बताएगा, मीन्स ह्यूमन की करेक्टरिस्टिक को जाना, ऑब्वियसली स्टूडेंट की करेक्टरिस्टिक को जाना, क्योंकि ह्यूमन ही तो स्टूडेंट बनेगा। कर सकते हो कंक्रीट थोड़ा मैंने बता दिया आप लोगों को, अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग लगा लो अपनी, क्लियर है। So thank you so much all of you, thank you ji, bye bye.